Hello friends, welcome to Meetus kitchen. आज मैं आपके लिए लाई हूँ Summer special Mango Shake, जो कि बहुत आसान रेसिपी तो होती है, लेकिन हर किसी को कुछ खास ट्रिक्स नहीं पता होती है। तो आज की ये रेसिपी मैंने कुछ एक अलग नए तरीके से बनाई है, ट्विस्ट के साथ बनाई है। इसमें हमने कोई भी बाजार वाला मिल्क पाउडर या फिर यहाँ पर मैंने कोई भी फ्रेश क्रीम, अमूल की क्रीम, कुछ भी मलाई वगैरह यूज़ नहीं की है। सिर्फ़ और सिर्फ दूध के साथ इसे बनाया है और एक ऐसी ट्रिक यूज़ की है जिससे ये बहुत क्रीमी बना है, बहुत टेस्टी बना है। और आप देखेंगे सिर्फ हमारा घर का जो छोटा कप होता है उन कप के दूध के साथ ही इतना सारा Mango Shake बना है। तो चलिए कैसे बनाया है शुरू करते हैं। और यहाँ पर सबसे पहले आपको जार में एक कप जितना Mango का पल्प डालना है। ये एक आम का पल्प मैंने निकाल के लिया है और आम को छील लीजिए, उसके बाद उसका गुदा निकालिए। तो उसके बाद आपको इसे जार में डाल देना है। जिस भी जार में आप शेक वगैरह बनाते हैं उस जार का इस्तेमाल करें। तो अभी देखिए यहाँ पर आप इसे डालने के बाद इसमें शुगर ऐड कीजिए, जो कि आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको लेनी है। तो यहाँ पर आम की मिठास बहुत ज़रूरी है। अगर आम बहुत ज़्यादा मीठा है तो आप शुगर कम भी रख सकते हैं। तो मैं अपने आम के टेस्ट के हिसाब से यहाँ चार चम्मच जितना जो घर की रेगुलर स्पून होती है उस चम्मच से चार चम्मच जितने चीनी डाल देती हूँ। और यहाँ पर देखिए ये स्पेशल ट्रिक है फ्रेंड्स, इसमें मैं डाल रही हूँ पाँच से छः काजू। तो ये जो काजू हैं ये हमारे Mango Shake को बहुत ही क्रीमी बनाएंगे और काजू घर में मिल जाता है इजीली। यहाँ पर आपको बाज़ार से मिल्क पाउडर वगैरह कुछ नहीं डालना है जिससे आपका ये क्रीमीनेस बढ़े। बस घर में जो आपके काजू होते हैं उन्हें आप इसमें डालकर अच्छे से इसके साथ ग्राइंड कर लीजिए। तो देखिए ये बहुत अच्छे से तैयार हो गई है और इसे मैंने लगभग एक से दो मिनट तक अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। और अब यहाँ मैंने देखिए चार बड़ी आइस क्यूब्स जो होती हैं उन क्यूब्स को अच्छे से क्रश कर लिया। आप चाहें तो डायरेक्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन उसमें ब्लेड टूटने का डर होता है, तो आप ऐसा ना करें, पहले क्रश कर लें। अब ये जो घर में नॉर्मल चाय पीने वाले कप होते हैं उसी कप से मैंने यहाँ एक कप दूध डाला है। और यहाँ पर मैंने जो मेरा थोड़ा सा दूध बच गया था, आधा कप से भी कम दूध था, उसके अंदर मैंने पानी ऐड करा है। तो ये देखिए दूध के साथ मैंने पानी भी डाल दिया मिक्स करके। तो आप चाहें तो पूरा दूध भी ले सकते हैं और चाहें तो पानी भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यूज़ किया है। और डालने के बाद बस आपको फिर से एक बार अच्छे से मिला लेना है, यानी ग्राइंड कर लेना है। और बस लीजिए हमारा बहुत ही क्रीमी थिक Mango Shake बनकर तैयार हो गया है, जिसमें सिर्फ एक ही कप दूध यूज़ हुआ है। और जो दूसरा कप मैंने दूध और पानी मिक्स करके डाला था वो आपने देखा। तो आप चाहें तो इस तरीके से बहुत ही क्रीमी Mango Shake बिना किसी आइसक्रीम के, बिना किसी क्रीम के या बिना किसी जो हमारी मार्केट वाली व्हिपिंग क्रीम होती है उसकी भी बना सकते हैं। और ये देख सकते हो आप काफ़ी थिक बना है। तो आपको एक ट्रिक और दूंगी कि आप इसे अच्छे से फेंटें थोड़ी देर, मतलब ग्राइंडर को चलाएं, उससे इसकी थिकनेस बढ़ती है, क्रीमीनेस बढ़ती है। बस ये नहीं है कि थोड़ा सा चला के छोड़ दें, लगभग दो तीन मिनट तक आप इसे अच्छे से ग्राइंड करें, तभी ये क्रीमी टेक्सचर मिलेगा आपको। और ये देखिए अब ऊपर से मैं थोड़ा सा आम के क्यूब से इसे सजा लेती हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये आइस के क्यूब बहुत अच्छे से इसके ऊपर सेटल हो पा रहे हैं, यानी हमारा जो Mango shake है वो बहुत ही थिक बना है और क्रीमी तो ये है ही क्योंकि हमने यहाँ काजू का यूज़ किया है। तो आपको मेरी ये ट्रिक कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब बहुत सारी जो वीडियोस देख के आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि कहाँ से हम मलाई लाएँ, कहाँ से क्रीम लाएँ या कहाँ से आइसक्रीम डालें जिससे हमारा Mango shake अच्छा बने, तो वो सारी टेंशन को भूल जाइए और इस तरीके से घर पर इजी इंग्रेडिएंट के साथ Mango shake बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलना कि आपको ये आसान सी रेसिपी कैसी लगी। चैनल पर नई हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।